दोस्तो नियत कितनी भी अच्छी हो दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है और दिखावा कितना भी अच्छा हो खुदा तुमको तुम्हारे नियत से जानता है आस्मान पर उड़ते हुए परिंदे से किसी ने पूछा, क्या तुझे जमीन पर गिर जाने का डर नहीं? उसने मुस्कुरा कर जवाब दिया, मैं इंसान नहीं, जो जरा से बुलंदी पर रकल जाओं, नजरें मेरी हमेशा जमीन पर ही रहती हैं. बुराई की मिसाल ऐसी है, जैसे पहाड से नीचे उतरना, एक कदम उठाओ तो बाकी उठते चले जाते हैं, और अच्छाई की मिसाल ऐसी है, जैसे पहाड पर चहड़ना, हर कदम पिछले कदम से ज़्यादा मुश्किल, मगर हर कदम पर बुलंदी मिलती है. आख दुनिया की हर एक चीज़ को देखती है, जब आख के अंदर कुछ चला जाए, तो उसे नहीं देख पाती, उसी तरह इनसान दूसरों के आईब तो देखता है, पर अपने आईब उसे नजर नहीं आते, ये कभी मत सोचो, कि अल्ला तुम्हारी दूआ को फॉरण जो पहले से ही खुश हो, जो तकलीफ में हैं, उनके मुबाइल नंबर तक हो जाते हैं, कोई भी फैसला घुसे की हालक में ना करना, क्यूंकि उबलते हुए पानी में अक्स दिखाई नहीं देता, रिष्टे कभी कुदरती मौत नहीं मरते, उनको हमेशा इनसान ही कतल करता है, कभी नफरत से, कभी नजर अंदाजी से, और कभी गलत फहमी से, कोई तुम्हारा दिल दुखाए, तो नाराज मत होना, क्यूंकि पुदरत का कानून है, जिस दरخت का फल ज्यादा मीठा होता है, लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं, किसी की मदद करते वक्त, उसके चेह हिंदा आखें, तुम्हारे दिल में खुरूर का बीज बोदे, कभी किसी का दिल मत दुखाओ, क्योंकि माफी मांग लेने के बावजूद, उसे दुख जरूर रहेगा, जैसे दिवार में लगे कील को निकालने के बावजूद, निशान रह जाता है, दो चेहरे इनसान को क वरना तुम्हें किसी दिन ऐसास होगा के पत्थर जमा करते करते तुमने हीरा गवा दिया, अपने वो नहीं होते जो रोने पराते हैं, अपने वो होते हैं जो रोने नहीं देते, माफ करने की आदत और होसला पैदा करो, यह तो अल्लह का करम है कि उसने इनसान के गुनाहो की परदा पोशी की अगर तुम्हारे दर्मियान एक दूसरे के गुनाह जाहिर हो जाते तो तुम एक दूसरे को दफन भी ना करते मैंने बहुत से इंसान देखे हैं जिनके बदन पर लिबास नहीं होता और बहुत से लिबास देखे हैं जिनके अंदर इंसान नहीं होता कोई हालात नहीं समझता कोई जजबात नहीं समझता ये तो बस अपनी अपनी समझ है कोई कोरा कागस पढ़ लेता है तो कोई पूरी किताब नहीं समझता